बिना investment के हम सब पैसा कमाना चाहते हैं। ऐसे में मार्केट में कुछ ऐसे ऐप्स आ रहे हैं जिनको अगर आप रेफ़र करते हो तो पर रेफ़र के आपको पाँच सौ रुपये तक मिल सकता है। और अगर आप इन ऐप्स को मेरे साथ ज्वाइन करते हो तो आपको हर ऐप का ज्वाइनिंग बोनस मैं खुद भी देता हूँ। कहने का मतलब आपका सिर्फ एक फ्रेंड हो, उसे आप अगर इन सारे ऐप को रेफर करते हो और वो सारे ऐप ज्वाइन कर लेता है तो आपके पास सिर्फ एक बंदे से पैंतीस सौ रुपये तक का अर्निंग हो जाएगा। लेकिन अगर आप कम से कम दस लोगों को रेफर करते हो तो आपके पास पैंतीस हजार रुपये की अर्निंग हो जाएगी। कहने का मतलब ये बहुत ही अच्छा चांस है हम सब के लिए। वैसे जिस ऐप के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ, इस ऐप से आप पाँच सौ रुपए पर रेफर के कमाओगे और उनको आपके साथ ज्वाइन करने का बोनस भी मिलेगा पाँच सौ रुपए, लेकिन एक महीने के बाद अगर वो ट्रेड करते हैं तो। लेकिन आप जिन्हें रेफर करते हो उन्हें ट्रेडिंग करने की जरूरत भी नहीं है। तो देर किस बात की, रेफर करो और कमाओ। और सारे ऐप्स के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। इन सारे ऐप्स को अगर आप ज्वाइन करते हो तो उनका साइन अप बोनस भी आपको मिलता है। तो दोस्तों आप भी अगर बिना investment के पैसा कमाना चाहते हो तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो इस ऐप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप वहां पे जैसे ही क्लिक करोगे इस तरह का इंटरफेस खुल के आएगा। यहाँ आने के बाद आपको अपना मोबाइल नंबर दर्ज कर देना है। तो मैं अपना मोबाइल नंबर डाल देता हूँ और स्टार्ट जर्नी पे क्लिक कर देता हूँ। दोस्तों इसके बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी आएगा जिसे आपको यहाँ पे फिल कर देना है। तो मैं थोड़ा वेट कर लेता हूँ, जैसे ही ओटीपी आ जाता है मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। तो ओटीपी आ चुका है, चलिए मैं इसे डाल देता हूँ। तो दोस्तों मैं ओटीपी डालने के बाद आगे करता हूँ और इस तरह का पेज खुल के आता है जहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी पुट कर देना। मैं पुट कर देता हूँ, फिर कंटिन्यू पे क्लिक कर देता हूँ। तो दोस्तों अब नॉर्मली आपके ईमेल पे एक ओटीपी आएगा जिसे आपको अपने ईमेल पे जाके ओटीपी को कॉपी करना है और यहाँ पेस्ट कर देना है। तो चलिए मैं कर लेता हूँ। और यहाँ पे एक मेल आ चुका है, इस पर क्लिक करते हैं और यहाँ से ओटीपी को कॉपी कर लेते हैं। ठीक है, कॉपी करने के बाद यहाँ पुट करना है, फिर आगे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको अपना पैन नंबर डाल देना है। जी हाँ दोस्तों, पैन कार्ड का नंबर आपको डाल देना है। उसके बाद डेट ऑफ बर्थ जो कि पैन कार्ड पे लिखा होगा वही डाल देना है। तो मैं पैन कार्ड का नंबर डाल देता हूँ। दोस्तों पैन कार्ड का नंबर डालने के बाद, डेट ऑफ बर्थ डालने के बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक कर लेना है। उसके बाद दोस्तों confirm this name on your PAN card लिखा हुआ आएगा, इस पर क्लिक कर देना है। तो इस पर क्लिक करने के बाद एक नया इंटरफेस खुल के आएगा। दोस्तों यहाँ पे आपको अपने बैंक का आईएफएससी कोड डाल देना है, तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। फिर सर्च कर लेना है, उसके बाद सबमिट कर देना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद यहाँ पे जो है आपको अपना बैंक अकाउंट नंबर डाल देना है। तो मैं यहाँ बैंक का अकाउंट नंबर डाल देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे बैंक अकाउंट नंबर फिर से डालना है, री एंटर कर देना है। और उसके बाद नेक्स्ट पे जैसे ही आप क्लिक करते हैं आपको इस तरह से कुछ घूमता हुआ नज़र आ जाएगा। कहने का मतलब आपके बैंक में एक रुपये डिपॉजिट की जाएंगी, ठीक है, डाली जाएगी ताकि आपका बैंक वेरीफाई हो जाए। तो दोस्तों इसके बाद आपको यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक करना है। अब यहाँ पे डिजी लॉकर पे क्लिक करना है और आपको अपने आधार कार्ड को वेरीफाई कर लेना है। तो दोस्तों आपके मोबाइल नंबर पे एक कोड सेंड किया गया है, उसे यहाँ पे डाल देना है, तो मैं डाल देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑथेंटिकेट आधार पे क्लिक कर देना है और अपने आधार कार्ड का नंबर डाल देना है।
उसके बाद यहाँ पे आपके फ़ोन पे एक और कोड आएगा, ओटीपी आएगा, उसे यहाँ पे पुट कर देना है। उसके बाद अलाउ पे क्लिक कर लेना है। तो दोस्तों ये मेरा ऑटोमेटिकली हो गया, लेकिन अगर आपका ना हो तो यहाँ पे जो भी प्रोसेस आते हैं उसे आपको कंप्लीट कर लेना है। तो दोस्तों अब यहाँ पे आपको अपना सिग्नेचर अपलोड कर देना है, जो कि मैं ब्राउज़ करके अपलोड कर दूंगा क्योंकि मेरे फ़ोन में ऑलरेडी मेरा सिग्नेचर है। दोस्तों इस तरह का इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। यहाँ पे अलाउ कर देना है और उसके बाद थोड़ा वेट करना है आपको। दोस्तों अब यहाँ पे प्रोसीड पे क्लिक कर देना है, अलाउ परमिशन पे क्लिक कर देना है, अलाउ कर देना है, फिर से अलाउ कर देना है। उसके बाद यहाँ पे अपना सेल्फी अपलोड कर देना है। तो दोस्तों मैंने अपना सेल्फी लेके यहाँ पे अपलोड कर दिया है। सेल्फी अपलोड करने के बाद यहाँ पे नीचे में क्लिक कर देना है वेरिफिकेशन पे। उसके बाद यहाँ पे थैंक यू लिखा हुआ आ जाएगा और आपको थोड़ा वेट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे आपको नीचे कर देना है और नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ फादर मदर का नाम डाल देना है, तो मैं यहाँ डाल देता हूँ। उसके बाद नीचे करके कंफर्म कर लेना है। दोस्तों उसके बाद आपको यहाँ पे एड्रेस वगैरह सब लिखा हुआ आ जाएगा, नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, मैं कर देता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे कैश प्लस म्यूचुअल फंड जो ऊपर में लिखा हुआ है बस उसे आ, क्लिक रहने देना है, कहीं क्लिक नहीं करना है, ठीक है। और यहाँ पे लाइट जीरो जहाँ लिखा हुआ है, सबसे ऊपर में जीरो लिखा हुआ था, उस पर क्लिक कर देना है, मैंने कर दिया। और सेव प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ स्किप पे क्लिक कर देना है, बस थोड़े से प्रोसेस और है। यहाँ ई साइन नो पे क्लिक कर देना है, ठीक है। और दोस्तों ई साइन जैसे ही आप कर लेते हो आपका सारा प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है। तो प्रोसीड टू साइन इन पे क्लिक करता हूँ, साइन नो पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अपना आधार कार्ड नंबर डाल देना है, ठीक है। तो मैं यहाँ आधार कार्ड का नंबर डाल देता हूँ। सेंड ओटीपी पे क्लिक करना है, ओटीपी आएगा, यहाँ पे पुट कर देना है। तो मैं यहाँ पे ओटीपी पुट कर देता हूँ। दोस्तों ओटीपी पुट करने के बाद आ, ये कंप्लीट हो जाएगा ई साइन का प्रोसेस। दोस्तों अब यहाँ पे जो है इसका स्क्रीनशॉट लेके आपको रख लेना है, ठीक है। इसका स्क्रीनशॉट आप ले ले, मैंने भी ले लिया है, रख लेना है। और अब आपको इसका application H D F C securities का एप्लीकेशन डाउनलोड कर लेना है और आपके मेल पे यूज़र आईडी और पासवर्ड आएगा, ठीक है। वहाँ पे जाके आपको लॉगिन कर लेना है इस एप्लीकेशन में, ठीक है। एच डी एफ सी के एप्लीकेशन में जाके आपको लॉगिन कर लेना है। दोस्तों मैंने H D F C security इस तरह से सर्च किया है ताकि मुझे मेरा यूज़र नेम एंड पासवर्ड मिल सके। तो यहाँ पे आपको नीचे कर लेना है, आपको ध्यान से देखना है, आपको एच डी एफ सी सिक्योरिटी का वेलकम वाला मेल आएगा, ठीक है। Welcome to H D F C securities, यहाँ जाना है। मैं यहाँ पे देखिए अभी स्टार पे क्लिक कर दिया हूँ, आप देख सकते हो वेलकम वाला मेल है, इस पर क्लिक कर लेना है। दोस्तों यहाँ क्लिक करेंगे और नीचे करेंगे तो आपको अपना यूज़र आईडी मिल जाएगा। अब यहाँ पे आपको click here to generate password पे क्लिक कर लेना है। दोस्तों क्लिक करने के बाद आपको जनरेट पासवर्ड का ऑप्शन आ जाएगा। वहाँ पे आने के बाद आपको अपना यूज़र नेम पेस्ट कर देना है, यानी कि यूज़र नेम पहले ही मेल पे जाके कॉपी कर लेना है। यूज़र नेम पेस्ट करने के बाद डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और ये कैप्चा सॉल्व कर लेना है, सबमिट कर देना है। उसके बाद आपको एक ओटीपी रिसीव होगा, उसे यहाँ पे पुट कर देना है, फिर सबमिट कर लेना है। फिर उसके बाद आप जो भी पासवर्ड रखना चाहते हैं यहाँ पे पुट कर देना है दोनों जगह और सबमिट कर देना है। और दोस्तों इस तरह से आपका पासवर्ड बन जाएगा। पासवर्ड बनाने के बाद आपको H D F C का ऐप डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से, इसे ओपन कर लेना है। मैं ओपन करके बताता हूँ आगे क्या करना है। यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर लेना है और यूज़र आईडी पासवर्ड डाल के लॉगिन कर लेना है। तो मैंने एम पिन बना लिया था, अब मैं यहाँ पे डायरेक्टली एम पिन डाल के लॉगिन कर लूँगा। तो दोस्तों यहाँ तक आने के बाद अब आपको रेफ़र करना है। तो रेफ़र करने के लिए थ्री डॉट लाइन पे क्लिक करना है और यहाँ नीचे देखिए, नीचे व्हाट्सएप अलर्ट के जस्ट नीचे यहाँ पे refer and earn लिखा हुआ है, यहाँ पे क्लिक करना है आपको refer and earn पे। उसके बाद दोस्तों स्टार्ट रेफरिंग पे क्लिक कर देना है। आपको यहाँ पे अपना रजिस्टर मोबाइल नंबर डालना है और गेट ओटीपी पे क्लिक कर देना। मैं कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए ये मेरा रेफर लिंक है। ओटीपी डालने के बाद जस्ट यहाँ आ जाते हैं हम। ये मेरा रेफर लिंक है। और दोस्तों अगर मैं गो टू योर डैशबोर्ड पे क्लिक करूँगा तो आप देख सकते हैं मैंने कितने लोगों को रेफ़र किया है और कितने लोगों ने अकाउंट बनाया है। आप देख सकते हैं कि सिर्फ दो लोगों ने अकाउंट बनाया है, सात लोगों ने मेरे रेफर लिंक से इस ऐप में रजिस्टर किया है, लेकिन उसका अकाउंट अभी तक कंप्लीट नहीं हुआ है। तो दोस्तों इस तरह से आपको अपना डैशबोर्ड भी चेक कर लेना है। रिवॉर्ड पे जैसे ही आप जाते हो आपका जो भी रिवॉर्ड बनेगा उसे आप इंस्टेंटली कन्वर्ट करके अपने बैंक अकाउंट में ले सकते हैं। तो ये मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। पहले आपको रेफर कर लेना है अपने बहुत से दोस्तों को ताकि आप बेनिफिट कमा पाएँ। और ट्रस्ट मी बहुत ही फास्ट आपके बैंक में ये सारे पैसे आ जाएंगे। बस उसके लिए एक प्रोसेस करना होगा जो कि मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा।